हेलो, मैं doctor Pranav Mathur, doctor Mathur's dental innovation Kanpur से, और आज हम लोग बात करेंगे Midline Diastema के बारे में। तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि Midline Diastema क्या है। काफ़ी लोगों में हमने देखा है कि उनके ऊपर के सामने के दोनों दांतों के बीच में गैप होता है। कई लोगों के ये बाय बर्थ होता है और कई लोगों के जैसे जैसे वो बड़े होते हैं वो गैप बनता जाता है। तो इसको हम लोग Midline Diastema बोलते हैं। मिडलाइन इसलिए क्योंकि ये जो हमारी मिडलाइन है ये यहीं पे गैप होता है, और डायस्टेमा एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है इंटरवल। तो मिडलाइन में इंटरवल है इसलिए उसको Midline Diastema बोलते हैं। इसके दूसरे नाम भी हैं जैसे मीडियन डायस्टेमा, सेंट्रल डायस्टेमा। तो आज हम लोग इस बारे में बात करेंगे कि ये Midline Diastema किस वजह से होती है, क्या ये हमारे लिए ठीक है या नुकसानदायक है, और अगर हम इसको ठीक करवाना चाहते हैं तो इसका क्या मैनेजमेंट है। तो Midline Diastema का सबसे जो कॉमन कारण है वो है हाई फ्रीनल अटैचमेंट। इसका मतलब क्या है, हमारे होंठ के नीचे यहाँ पे अंदर की तरफ आप अगर उंगली लगा के देखें इसके अंदर तो यहाँ पे आपको एक लाइन दिखाई देगी जो कि सॉफ्ट टिश्यू की होगी, यानी कि मसूड़ा जो है उसकी एक लाइन होगी आपके होंठ के नीचे। इसको हम लोग फ्रीनम बोलते हैं। हमारे मुंह में कई प्रकार के फ्रीनम होते हैं, ये सामने है तो इसलिए इसको लेबियल फ्रीनम बोलते हैं। तो कुछ लोगों में वो जो फ्रीनियम है, जो फ्रीनम है वो ज़्यादा ऊपर तक जुड़ा होता है तो इसलिए उसको हाई फ्रीनम अटैचमेंट बोलते हैं। तो उसकी वजह से जो सामने के दोनों दांत हैं वो पास में नहीं आ पाते हैं, मतलब बीच में जो मांसपेशी है वो उन दोनों दांतों को दूर कर देती है, उनको पास में नहीं आने देती है। तो इसको हम हाई फ्रीनल अटैचमेंट बोलते हैं। और मोस्ट ऑफ द केसेस में Midline Diastema का कॉज जो है वो हाई फ्रीनल अटैचमेंट होता है। कुछ केसेस में ये भी देखा गया है कि दांत का साइज छोटा है तो छोटे दांतों की वजह से जो है गैपिंग आ गई है, तो उनमें भी Midline Diastema हो गया है। कुछ केसेस में ऐसा भी होता है कि उनका एक या दो दांत जो है वो बचपन से मिसिंग होता है, मतलब वो दांत उनका निकला ही नहीं होता है, अंदर हड्डी में ही होता है, तो उस मिसिंग दांत की वजह से भी जो है Midline Diastema हो जाता है। तो आइए अब ये बात करते हैं कि अगर किसी के Midline Diastema है तो उसका क्या मैनेजमेंट है, मतलब उसका क्या ट्रीटमेंट है। क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है कि ये जो बीच में गैपिंग है ये ऐसे ही है बचपन से, इसे ठीक कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग ये भी मानते हैं कि ये जो बीच की गैपिंग है ये बहुत लकी होती है, इसको हमें ठीक नहीं करवाना चाहिए। तो वो अपना अपना सबका सोच है, बट अगर आपको उसका ट्रीटमेंट कराना है तो क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं। तो सबसे पहले तो अगर आपका डायस्टेमा जो है वो फ्रीनल अटैचमेंट की वजह से है तो आपको उस फ्रीनम को ठीक करवाना होगा, जिसको कि हम लोग फ्रीनेक्टॉमी बोलते हैं। मतलब जितना भी वो बढ़ा हुआ है आपका मांसपेशी, उसको हम काट देते हैं, जितना एक्स्ट्रा होता है। तो उसको काटने से उन दोनों दांतों के बीच में जो एक्स्ट्रा प्रेशर आ रहा है वो प्रेशर हट जाएगा और फिर हम उन दोनों दांतों को पास में कर सकते हैं ट्रीटमेंट से। तो उसको कट करने के लिए दो तरीके होते हैं। एक तो जो नॉर्मल कन्वेंशनल मेथड है कि हम सर्जिकली ब्लेड से उसको एक्स्ट्रा पार्ट को हटा देते हैं, वो होता है। और सेकंड ऑप्शन जो है वो अब डेंटल लेज़र है। डेंटल लेज़र एक बहुत ही सेफ टेक्निक है सॉफ्ट टिश्यू को कट करने के लिए। तो डेंटल लेज़र में आपको कोई इंजेक्शन भी नहीं लगाना है सुन करने का, ना ब्लीडिंग होती है, ना उसमें बाद में टाँके देने पड़ते हैं। तो ये एक बहुत ही सेफ टेक्निक है सॉफ्ट टिश्यू को मॉडिफाई करने के लिए। तो डेंटल लेज़र से भी आप फ्रेनेक्टॉमी कर सकते हैं। अब सेकंड टेक्निक पे आए तो वो है ब्रेसेस, यानी कि जो हम बोलते हैं दांतों में तार लगा करके हम दांत सीधे करवा रहे हैं, तो हम ब्रेसेस लगवा सकते हैं। ब्रेसेस लगा करके हम दांतों को सबको जो है पास में लाके सामने वाले दांतों का गैप बंद कर सकते हैं। तो एक तरह से ये एक नेचुरल टेक्निक है। इसमें बस जब तक ब्रेसेस लगे हैं तभी तक आपको पता चलेगा, और कुछ समय के बाद जब ब्रेसेस हट जाएंगे तो आपके नॉर्मल नेचुरल दांत फिर वैसे ही रहेंगे। हमें उसमें अलग से आर्टिफिशियली कुछ नहीं लगाना पड़ेगा या बाद में रहेगा। तो आप ब्रेसेस करवा सकते हैं। बस ये देखना पड़ता है कि आपकी ओरल हाइजीन अच्छी है, बोन सपोर्ट अच्छा है और पेशेंट की एज कितनी है। अगर बोन सपोर्ट अच्छा है, हाइजीन अच्छी है तो आप ब्रेसेस लगवाएं, ये अच्छी चीज़ है। बट कुछ पेशेंट्स ये चाहते हैं कि हमारा ये गैप जो है जल्दी से भर जाए, हम उसमें छः महीने एक साल नहीं रुक सकते ब्रेसेस लगवाने के लिए, हमको तो ये एक हफ्ते में या दस दिन में ठीक करके दे दीजिए। तो उसमें फिर दो तीन ऑप्शंस होते हैं। अगर थोड़ा ही गैप है दांतों के बीच में तो हम वहाँ पे टूथ कलर्ड फिलिंग कर सकते हैं, जिसको कि कॉम्पोजिट फिलिंग बोलते हैं। तो वो फिलिंग करके हम दोनों दांतों को मीडियली या बीच में थोड़ा थोड़ा इंक्रीज़ कर देते हैं, तो उससे हम उस स्पेस को बंद कर देते हैं। अगर स्पेस ज़्यादा है तो उसमें हम विनियर लगा सकते हैं। विनियर दांत के फ्रंट सरफेस पे लगाया जाता है और बैक सरफेस पे नहीं लगाया जाता है, तो ये एक कंजर्वेटिव अप्रोच है। और दूसरा, हम दांत पे कैप लगवा सकते हैं। कुछ केसेस में ऐसा भी देखा गया है कि दांतों के बीच में काफ़ी गैप भी है और दांत आगे पीछे हैं या थोड़े रोटेट हो गए हैं, टेढ़े हो गए हैं, तो उसमें मैनेजमेंट प्रॉपर हो नहीं सकता है। तो आप पेशेंट अगर विलिंग है तो आप उसमें पेशेंट को ये भी सजेस्ट कर सकते हैं कि आप वो दांत हटवा दें, उनको उखड़वा लें और वहाँ पे इम्प्लांट लगवा करके नए दांत लगवा लें। तो वो जैसा भी कंडीशन होगी आपके डेंटिस्ट आपके साथ डिस्कस करके उसके एक्सरेज लेकर के आपको बेटर एडवाइस दे पाएंगे। हमने इसमें ये जानना चाहा कि ये हमारे पास क्या-क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं और ये कैसे ठीक हो सकता है। अगर इस टॉपिक के बारे में आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमको लिख के पूछ सकते हैं। अगर ये टॉपिक आपको पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.